आप देख रही हैं नेक्स्ट नैन लाइफ तो बॉलिवूड में हीरो और विलन ऐसे किरधार होते हैं जो एक दूसरे से बिल्कुल विपरीत होते हैं आज के दोर में जाज़ार विलन बेर हैंडसम दिखते हैं जिने देखकर पहली बार में अंदाजा लगाना मुश्किल होता है कि ये एक्चुली में विलन है लेकिन एक समय बॉलिवूड में ऐसा भी था जब विलन किरधार के साथ ही अपने लुक्स से भी खुंखा नजर आते थे ऐसी ये कलाकार थे जिनका नाम था के एंसिंग जो अपनी डरावनी आँखों के लिए बेचाने जाते थे तो हिंदी जिनमा के जाने माने अभीनेता कृष्ण निरंजन सिंग जिने लोग के एंसिंग के नाम से भी जानते हैं के एंसिंग ने ज़्यादर फिल्मों में विलन का किरधार निबाया के एंसिंग का जन्म एक सिप्तमबर 1908 को देहरा दून में हुआ था उन्होंने अभीने की शुरुवायत नायक के रूप में की थी उनकी पहली फिल्म सुनहरा संसार थी जो 1936 में रिलीज हुई इस फिल्म में उन्होंने एक डॉक्टर की छोटी सी भूमिका निबायी थी के एंसिंग ने भूमिका बले ही हमेशा विलन की निबायी हो तो इस पर उन्होंने कहा कि जितने पुराने लोग थे हमारे समय के किसी ने भी फिकर नहीं की कि कल क्या होगा जो बच्चे आ जाए हैं सत्तर के बाद वो बहुत समझदार होंगे उन्होंने अपनी आगामी दोपीडियों का भी इंतिजाम कर लिया है वे बत ऐसी करते थे कि उनकी बाते वाकई काबीले तारीफ थी वहीं इस इंटर्वी के दरान उन्होंने अपने खास दोस्तों प्रिस्तवी राज और सहगल साहब से जुड़े एक किस्से को भी याद किया जिसके जरी उन्होंने बताया कि सहगल साहब की फैन फॉलिंग कितनी ज़ादा थी उन्होंने बताया कि मेरे यां अकसर लोग आया करते थे एक रात काफी लोग मेरे यहां रूम में थे करीब दो बज़ रहे थे और सहगल साहब को एक गाना को बना रहे थे कमरे में सिगरेट का दूआ बहुत ज़्यादा हो गया था जिस वज़ा से मैंने उटकर पर्दे खोले जैसी मैंने पर्दे खोले तो देखा कि वहाँ बहुत लोग चमा हो गए हैं केवज सहेगर की आवाज सुनने के लिए दोस्तों आपको बता दूँ कि के एन सिंग ने अपने करियर में करीब 200 से ज़्यादा फिल्म में की हैं ये एक ऐसे विलन रहे हैं जिन्होंने अपनी आँखों से ही लोगों के जहन में खौफ बर दिया वो अपनी आवाज, अपने स्टाइल और अपनी आँखों की बज़े से मश्यूर थे उन्होंने बागवान, सिकंदर, हवडा ब्रिच और तमाम फिल्मों में काम किया के एन सिंग का निधन 31 जैनवरी 2000 को मुंबई में हुआ अपने अंतिन समय में उन्होंने अपने दोस्तों को और करीबियों को खूब याद किया लेकिन उनके अंतिम समय में और के पास कोई वी नहीं था